परमाणु क्या होता है इसके बारे में समझेंगे। तो परमाणु की परिभाषा है किसी तत्व का वह सूक्ष्मतम कण जिनसे अणु बनते हैं तथा रासायनिक अभिक्रिया में भाग लेता है परमाणु कहलाते हैं। अर्थात जो किसी तत्व का जो सूक्ष्मतम मतलब छोटा से छोटा जो कण होता है जिनसे क्या बनता है, अणु बनता है और रासायनिक अभिक्रिया में क्या होता है, भाग लेता है, वह क्या कहलाता है, परमाणु कहलाता है। परमाणु के तीन मौलिक कण क्या-क्या होते हैं, इलेक्ट्रॉन, प्रोटॉन तथा न्यूट्रॉन से मिलकर बने होते हैं। मतलब परमाणु के जो तीन मौलिक कण कौन-कौन होते हैं, इलेक्ट्रॉन, प्रोटॉन तथा क्या है, न्यूट्रॉन होते हैं। तो आप सभी विद्यार्थी अपने कॉपी में इसे नोट कर लीजिए और इसे दो बार पढ़िए, आपको अच्छे से परिभाषा याद हो जाएगा। तो परमाणु के बारे में समझ लिए होंगे कि परमाणु क्या होता है। तत्व का सूक्ष्मतम कण है जिससे अणु बनता है और रासायनिक अभिक्रिया में क्या होता है, भाग लेता है, परमाणु कहलाता है। अब यहाँ विशेष याद रखेंगे जो कंपटीशन में आपके लिए बहुत ही महत्वपूर्ण है। पहला जो विशेष है इलेक्ट्रॉन, प्रोटॉन और न्यूट्रॉन, यह अस्थायी कण होते हैं। याद रखिएगा अस्थायी कण कौन-कौन होते हैं, तो इलेक्ट्रॉन, प्रोटॉन और न्यूट्रॉन जो होते हैं वह अस्थायी कण होते हैं। दूसरा जो है पॉजिट्रॉन, न्यूट्रिनो, एंटी न्यूट्रिनो और मेसान, यह अस्थायी कण होते हैं। तो अस्थायी और अस्थायी जानकारी रख लीजिए, कौन अस्थायी होता है और कौन अस्थायी कण होते हैं। तो आप सभी विद्यार्थी ये विशेष को अपने कॉपी में नोट कर लीजिए और यह जो विशेष है यह कंपटीशन में बहुत ही महत्वपूर्ण है। कई बार पूछा गया है कि अस्थायी कण है, चार ऑप्शन दे दिया जाएगा, तो अस्थायी कण कौन कौन होते हैं, तो इलेक्ट्रॉन, प्रोटॉन, न्यूट्रॉन जो है अस्थायी कण होते हैं। और अस्थायी कण कौन कौन होते हैं, तो पॉजिट्रॉन, न्यूट्रिनो, एंटी न्यूट्रिनो और मेसान जो होते हैं अस्थायी कण होते हैं। अब हम लोग पढ़ेंगे कैथोड किरणें या इलेक्ट्रॉन का खोज। कैथोड किरणें इलेक्ट्रॉन का खोज कैसे हुआ, तो आप सभी विद्यार्थी अब चित्र के बारे में समझेंगे। तो यह जो चित्र बना हुआ है यह विसर्जन नली है और इस विसर्जन नली में यहाँ से जो देख रहे हैं उच्च वोल्टेज लगा हुआ है और उन उच्च वोल्टेज द्वारा इसमें जो है धारा प्रवाहित किया गया है, ये निर्वात पंप लगा हुआ है। तो जब इसमें उच्च वोल्टेज, जब इसमें धारा प्रवाहित किया जाता है तो कैथोड और एनोड के बीच में एक जो है क्या है, किरण गुजरता है, जो कैथोड से एनोड की ओर ये चलता है। तो इसका खोज सबसे पहले किसने किए थे? तो सबसे पहले जो है कैथोड किरणें के बारे में अध्ययन किए थे सर विलियम क्रुक्स ने। सबसे पहले अठारह सौ उन्यासी ईस्वी में इन्होंने प्रयोग किए थे और प्रयोग करने के बाद से दूसरे वैज्ञानिक आए जे जे टॉमसन, और जे जे टॉमसन के द्वारा जो है इस सिद्धांत का जो है नियम का प्रयोग किए, जिससे आज जो है इलेक्ट्रॉन का खोज किनको माना जाता है? तो इलेक्ट्रॉन का खोज इस समय जो है जे जे टॉमसन को माना जाता है। तो सबसे पहले जो वैज्ञानिक जो आए थे इनका क्या नाम था? तो अठारह सौ उन्यासी ईस्वी में सर विलियम क्रुक्स ने कम दाब पर विसर्जन नली में भरी गैस में कैथोड और एनोड के बीच उच्च वोल्टेज उत्पन्न करके कैथोड किरण का खोज किया। तो ध्यान दीजिए, कैथोड किरण का खोज करने वाले सबसे पहले कौन थे? तो सर विलियम क्रुक्स थे। सर विलियम क्रुक्स ने क्या किए थे? कैथोड और एनोड के बीच में उच्च वोल्टेज उत्पन्न करके कैथोड किरण का खोज किए थे। यह किरण क्या होता है? रेड प्लेट से धन प्लेट की ओर जाता है। यह किरण जो है रेड प्लेट से धन प्लेट की ओर जाता है। ध्यान दीजिएगा, यह किरण को कहाँ से? कैथोड से और एनोड की ओर यह किरण जो है जाता है। और इसकी जो विशेषता है जानकारी रखेंगे कि यह कैथोड से जो इसकी विशेषताएं जो है क्रमशः आपको नोट करना है और आपको एक एक विशेषता को ध्यान से सुनेंगे तो आपको विशेषता क्या होगा, याद हो जाएगा। पहला विशेषता अगर ध्यान देंगे तो यह सीधी रेखा में चलता है। दूसरा विशेषता आप बता सकते हैं कि यह कैथोड से एनोड की ओर चलता है। अगर इसके बीच में एक हल्का सा पहिया रख दिया जाए, कागज़ का पहिया अगर रख दिया जाए तो पहिया को क्या करता है, घुमाने लगता है। अगर इसके अंदर कोई ठोस वस्तु रख दिया जाए तो ठोस वस्तु का उसमें छाया उत्पन्न करता है। या गैसों को क्या करता है, आयनित करता है। जो गैस होते हैं उसको क्या कर लेता है, आयनित कर लेता है। फोटोग्राफिक प्लेट को क्या करता है, प्रभावित करता है। तो यह सब इसके विशेषता है। आप सभी विद्यार्थी इस विशेषता को क्रमशः अपने कॉपी में क्या कीजिएगा, नोट करते चलिएगा, बताया जाएगा। तो अब इसकी आगे क्या लिखेंगे अब हम लोग समझेंगे।
यह ऋण आवेशित कणों से मिलकर बनी होती है। मतलब जो यह किरण है वह किससे मिलकर बनी होती हैं? तो ऋण आवेशित कणों से मिलकर बनी होती हैं, जिन्हें स्टोनी ने इलेक्ट्रॉन नाम दिया। स्टोनी नाम के जो वैज्ञानिक थे उसका नाम क्या दिए थे? इलेक्ट्रॉन नाम दिया। और अठारह ईस्वी में जे जे टॉमसन ने सार्वत्रिक नियतांक ई बटा यम का मान ज्ञात किया। जब ई बटा यम का मान जब ज्ञात हो गया तो इसलिए इलेक्ट्रॉन का खोज करने वाले वैज्ञानिक का नाम क्या माना जाता है? तो जे जे टॉमसन माना जाता है। तो सार्वत्रिक नियतांक ई बटा एम का मान कितना होता है अभी आपको बताया जाएगा और आप सभी विद्यार्थी से नोट कर लीजिएगा, उसे दो बार पढ़ लीजिए, आपको मान भी क्या होगा, याद हो जाएगा। अब हम लोग पढ़ेंगे कैथोड किरणें की विशेषताएं क्या है। तो कैथोड किरणें की विशेषताएं जो है क्रमशः आप सभी विद्यार्थी नोट करते चलिए। पहला जो है कैथोड किरणें की विशेषताएं में नोट करेंगे कि कैथोड किरणें सीधी रेखा में चलती है। जो कैथोड किरणें आपको बताए हैं, जो रेखा जो है किस रेखा में चलती है, तो सीधी रेखा में चलती है। दूसरा जो है ऋण किरणें के मार्ग में रखा जो है हल्का पहिया को क्या करता है, घुमाने लगता है। जो ऋण किरणों के जो मार्ग था, रास्ता था, उसमें अगर हल्का सा पहिया रख दिया जाए तो क्या होगा, पहिया को घुमाने लगता है। तीसरा जो है यह किरण कैथोड से एनोड की ओर चलती है। मतलब जो यह कैथोड किरणें हैं वह कहाँ किधर से चलती है, तो कैथोड से एनोड की ओर चलती है। यह किरण ऋण आवेशित कणों से मिलकर बनी होती है, जिन्हें क्या कहते हैं, इलेक्ट्रॉन कहते हैं। यह किरण किससे बनी होती हैं, तो ऋण आवेशित कणों से मिलकर बनी होती हैं, जिन्हें इलेक्ट्रॉन कहते हैं। पांचवा जो इसकी विशेषता है, यह गैसों को क्या करती हैं, आयनित करती हैं। छठवां जो विशेषता है, कैथोड किरणें के बीच में ठोस वस्तु रख देने पर उस वस्तु का छाया उत्पन्न करती हैं। अगर कैथोड किरण के बीच में अगर कोई ठोस वस्तु को रख देते हैं तो वस्तु का क्या उत्पन्न होता है, छाया उत्पन्न हो जाता है। सातवां जो है यह फोटोग्राफी प्लेट को प्रभावित करती हैं। जो फोटोग्राफी प्लेट होता है उसको क्या कर देती हैं, प्रभावित करती हैं। आठवां जो है कैथोड किरणें धातु की पतली पन्नी को बेध कर, बेध कर मतलब छेद कर आर पार निकल जाती हैं। जो कैथोड किरण होते हैं धातु के एक पतली पन्नी को क्या करती हैं, बेध कर आर पार निकल जाती हैं। कैथोड किरणें यक्स किरणें उत्पन्न करती है। कैथोड जो किरणें होते हैं वह यक्स रे किरण जो होते हैं उत्पन्न करती हैं। यह ताप दीप्ति उत्पन्न होती हैं। मतलब तो समझ में आ गया होगा आपको यह दस विशेषता। तो यह दस विशेषता को अपनी कॉपी में नोट कर लीजिए, इसे दो बार पढ़ लीजिए, आपको अच्छे से क्या हो जाएगा, यह विशेषता आपको याद हो जाएगा। तो अब हम लोग पढ़ेंगे इलेक्ट्रॉन का प्रतीक क्या होता है, इलेक्ट्रॉन पर आवेश कितना होता है और इलेक्ट्रॉन का द्रव्यमान क्या है, ई बटा यम का मान जो है जे जे टॉमसन ने जो ज्ञात किए थे उसका मान कितना होता है, तो अब इसके बारे में समझेंगे। तो इलेक्ट्रॉन का प्रतीक याद रखिएगा, इलेक्ट्रॉन का प्रतीक ई होता है, या इसको लिख सकते हैं माइनस वन ई के पावर जीरो घात या ई के ऊपर माइनस होता है। यह तीन ध्यान दीजिएगा, इलेक्ट्रॉन का ये प्रतीक है। यह ई या minus one E to power आपका क्या है, जीरो है, या ई के पावर माइनस होता है। तो इलेक्ट्रॉन का प्रतीक आप इसे नोट कर लीजिए। इलेक्ट्रॉन पर आवेश कितना होता है, तो इलेक्ट्रॉन पर आवेश माइनस एक दशमलव छः गुणे दस के पावर माइनस उन्नीस कूलाम होता है। और इलेक्ट्रॉन का द्रव्यमान कितना होता है, तो इलेक्ट्रॉन का द्रव्यमान नौ दशमलव एक जीरो नौ तीन गुणे दस के पावर माइनस इकतीस किग्रा होता है। यह इलेक्ट्रॉन का द्रव्यमान कंपटीशन में यह जो नोट किया जाएगा तो आप लोग के लिए बहुत ही महत्वपूर्ण होगा, क्योंकि यह आगे चल के जब कंपटीशन का एग्जाम देंगे तो इसमें से जो क्वेश्चन हमेशा पूछा जाता है। अब ई बटा एम का मान जो है जे जे टॉमसन ने जो ज्ञात किए थे तो मान कितना निकला था, तो ई बटा एम का मान जो निकला था एक दशमलव सात पाँच आठ आठ गुणे दस के पावर ग्यारह कूलाम प्रति किग्रा होता है। तो यह ई बटा एम का मान आप सभी विद्यार्थी नोट कर लीजिए और इसे याद कर लीजिए, क्योंकि यह जो मान जो है आगे चल के कंपटीशन में बहुत ही क्या है, महत्वपूर्ण है। तो आज का कैनाल किरणें को एनोड किरणें भी कहा जाता है और धन किरणें भी कहा जाता है। तो कैसे खोज हुआ, किस वैज्ञानिक ने खोज किए, इसके बारे में आज बताया जाएगा और चित्र के बारे में भी बताया जाएगा जिसके माध्यम से कैनाल किरणें का खोज हुआ था। तो सन अठारह सौ छियासी ईस्वी में गोल्डस्टीन, ध्यान दीजिएगा, कैनाल किरणें के सबसे पहले अध्ययन करने वाले वैज्ञानिक कौन थे, तो गोल्डस्टीन थे। तो सन अठारह सौ छियासी ईस्वी में गोल्डस्टीन ने छिद्रयुक्त विसर्जन नली में, छिद्रयुक्त विसर्जन नली का मतलब यह हो गया कि यह जो बना हुआ है विसर्जन नली वह छिद्रयुक्त विसर्जन नली है। तो छिद्रयुक्त विसर्जन नली में कम दाब पर गैस भर करके उच्च वोल्टेज वाली वैद्युत प्रवाहित किया। अब यहाँ पे जो है इसके अंदर जो है गैस भर करके और उच्च वोल्टेज वाली वैद्युत धारा को क्या किया गया, प्रभावित किया गया। मतलब इसके अंदर धारा प्रवाहित हुआ तो एनोड से कैथोड की ओर एक प्रकार के किरणें निकलती हैं। एनोड से कैथोड की ओर एक प्रकार की किरणें निकलती हैं। इस किरणें को क्या कहते हैं, इस किरणें को कैनाल या धन किरणें कहते हैं। तो कैनाल या धन किरणें आप लोग को अच्छे से समझ में आ रहा होगा कि कैसे ये कैनाल किरणें कहाँ पे है और कैसे खोज हुआ। तो सबसे पहले गोल्डस्टीन नाम के वैज्ञानिक ने छिद्रयुक्त विसर्जन नली लिए थे और उसमें कम गैस, उसमें कम दाब पर गैस भर करके उच्च वोल्टेज में प्रवाहित धारा किए थे और एनोड और कैथोड के बीच में एक प्रकार के किरणें निकलती हैं जिन्हें कैनाल किरणें या धन किरणें कहते हैं। इनका नाम धन किरणें थॉमसन ने दिया। अब ध्यान दीजिए, थॉमसन नाम के वैज्ञानिक थे, इन्होंने इनका धन किरणें का नाम दिए थे। जिन जिन धनावेशित कणों से मिलकर बनी होती हैं, इनका नाम प्रोटॉन रदरफोर्ड ने 1919 में दिया। अब ध्यान दीजिए, सबका अलग अलग नाम जो है वैज्ञानिक ने अलग अलग नाम दिए थे। जैसे थॉमसन ने क्या नाम दिए थे, धन किरणें दिए थे। रदरफोर्ड ने क्या नाम दिए थे, तो प्रोटॉन नाम दिए थे। तो जो किरण जो निकला था उसी किरण को नाम क्या होगा, प्रोटॉन हो गया, और प्रोटॉन का नाम रदरफोर्ड ने 1919 में नाम दिए। तो अब चित्र के बारे में समझेंगे कि यह जो चित्र बना हुआ है यह छिद्र युक्त विसर्जन नली है। इसमें जो क्या हुआ है कि उच्च वोल्टेज जो है धारा प्रवाहित किया गया है, तो यहाँ एनोड से कैथोड की ओर जो है एक प्रकार की किरण निकलती हैं, जिसे क्या कहते हैं, कैनाल किरणें कहते हैं, धन किरणें कहते हैं। अब इसकी विशेषता क्या है, तो इसकी विशेषता जो है ध्यान से समझेंगे तो आपको विशेषता भी आपको क्या होगा, याद हो जाएगा। यह किरणें जो हैं सीधी रेखा में चलती हैं। ये ये किरणें किस रेखा में चलती हैं, तो सीधी रेखा में चलती हैं। इसके अंदर अगर हल्का सा पहिया रख दिया जाए तो पहिया को क्या करती हैं, घुमाने लगती हैं। यदि इसके अंदर कोई ठोस वस्तु रख दिया जाए तो वस्तु की छाया उत्पन्न करती हैं, गैसों को आयनित करती हैं, फोटोग्राफी प्लेट को प्रभावित करती हैं, यक्स किरणें उत्पन्न करती हैं। सब इसका क्या है, विशेषताएं हैं। तो एक एक विशेषताएं आप सभी विद्यार्थी अपने कॉपी में नोट करते चलिए। अब यहाँ अपने कॉपी में नोट कर लीजिए धन किरणें की विशेषताएं। धन किरणें की विशेषताएं निम्न हैं। पहला जो है क्या है, एनोड किरणें किस रेखा में चलती हैं, तो सीधी रेखा में चलती हैं। एनोड जो किरणें हैं आप चित्र में देखे हैं वह किस रेखा में चल रही थी, तो सीधी रेखा में चल रही थी। धन किरणें के मार्ग में रखा पहिया को क्या करती हैं, घुमाने लगती है। अगर उसके अंदर हल्का सा कागज का पहिया रख दिया जाए तो पहिया को क्या करने लगती हैं, घुमाने लगती हैं। तीसरा जो है, यह किरणें एनोड से कैथोड की ओर चलती हैं। मतलब यह किरणें जो है प्लस से लेकर के किधर जाएगी, माइनस की तरफ जाएगी। यह किरणें धन आवेशित किरणों से मिलकर बनी होती हैं, जिन्हें क्या कहते हैं? प्रोटॉन कहते हैं। मतलब यह जो किरण होता है वह धन आवेशित किरण से मिलकर बना होता है, इसलिए इसे क्या कहते हैं? प्रोटॉन कहते हैं। प्रोटॉन का नाम किसने दिए थे सबसे पहले? तो रदरफोर्ड ने। किस सन में दिए थे? 1919 में दिए थे। तो अब आगे पढ़ेंगे, यह गैसों को आयनित करती है। गैसों को आयनित मतलब गैस के अंदर जो है करंट आ जाता है, मतलब वैद्युत धारा आ जाता है, तो यह गैसों को आयनित करती है। और छठवां जो है, एनोड किरणों के बीच में कोई ठोस वस्तु रख दिया जाता है तो उस वस्तु का क्या उत्पन्न होता है? छाया उत्पन्न करती है। अगर उसके अंदर जो है, अभी चित्र में जो बताया गया है, जैसे आप चित्र एक बार और देख सकते हैं, अगर इसके अंदर जो है कोई ठोस वस्तु का छाया रख, कोई वस्तु रख दिया जाए तो उस वस्तु की क्या होता है? छाया उत्पन्न होता है। अगला जो है, यह फोटोग्राफी प्लेट को क्या करती है? प्रभावित करती है। मतलब फोटोग्राफी जो प्लेट रहता है उसको काला कर देती है, मतलब उसको प्रभावित कर देती है। तो सात नंबर का विशेषता आप लोग को समझ में आ गया होगा। अब आठवां जो विशेषता क्या है, एनोड किरणें धातु के पतली पन्नी को बेध कर आर पार निकल जाती हैं। तो एनोड किरणें जो होते हैं धातु के जो पतली पन्नी होता है उसे बेध कर क्या होती हैं, आर पार निकल जाती हैं। बेध कर मतलब छेद कर जो है आर पार बाहर निकल जाती हैं। अगला जो है कैथोड किरणें यक्स किरणें उत्पन्न करती है, मतलब एक कैथोड किरणें जो होते हैं एक्सरे, एक्सरे जो होते हैं उसमें उत्पन्न करती हैं। तो समझ में आ रहा होगा आप लोग को यह विशेषता। दसवां ये विशेषता है कि यह ताप दीप्ति उत्पन्न होती हैं। तो टोटल दस विशेषता आपको बताया गया। तो आप सभी विद्यार्थी यह दस जो विशेषता बताया गया इसे अपने कॉपी में नोट कर लीजिए और इसे दो बार पढ़ लीजिए, विशेषता आपको अच्छे से याद हो जाएगा। अब हम लोग पढ़ेंगे विशेष, मतलब विशेष जो है यह कंपटीशन के लिए बहुत ही आईएमपी माना जाता है। जैसे आप लोग पॉलिटेक्निक का परीक्षा दीजिए तो आगे चल के आपका एसएससी का परीक्षा देते हैं तो इसमें से छोटे-छोटे जो क्वेश्चन जो है आईएमपी हो जाता है। तो जैसे प्रोटॉन का प्रतीक क्या होता है, तो प्रोटॉन का प्रतीक पी होता है या वन पी वन होता है। याद रखिएगा पी भी लिख सकते हैं या वन पी वन होता है। प्रोटॉन का द्रव्यमान कितना होता है, तो प्रोटॉन का द्रव्यमान एक दशमलव छः सात दो छः गुणे दस के पावर माइनस सत्ताईस के जी होता है। याद रखिएगा एक दशमलव छः सात दो छः गुणे दस के पावर क्या होता है, माइनस सत्ताईस के जी होता है।
तीसरा जो है प्रोटॉन का आवेश। प्रोटॉन का आवेश कितना होता है? तो एक दशमलव छः गुणे दस के पावर माइनस उन्नीस कुलाम होता है। तो यहाँ जो है प्लस होता है, अगर प्लस लिखना चाहें तो प्लस लिख सकते हैं। अगर यहाँ माइनस करते हैं तो इलेक्ट्रॉन का आवेश हो जाता है। इलेक्ट्रॉन का आवेश कितना होता है? तो माइनस एक दशमलव छः गुणे दस के पावर माइनस उन्नीस कुलाम होता है। और प्रोटॉन का जो आवेश होता है यह पॉजिटिव होता है, मतलब धनात्मक होता है। तो प्रोटॉन का जो है विशेष आप लोग को अच्छे से समझ में आ गया होगा। इसे अपने कॉपी में नोट कर लीजिएगा, दो बार पढ़िएगा, आपको अच्छे से याद हो जाएगा। अब हम लोग पढ़ेंगे न्यूट्रॉन का खोज। न्यूट्रॉन का खोज किसने किए थे? तो याद रखिए सन 1932 ईस्वी में जेम्स चैडविक ने बरेलियम तत्व पर अल्फा कण का बमबारी करके न्यूट्रॉन का खोज किए थे। तो न्यूट्रॉन का खोज कैसे हुआ? तो बरेलियम तत्व पर किसका बमबारी करके? अल्फा कण का बमबारी करके न्यूट्रॉन की खोज किए थे। तो अब यहाँ इस नोट कर लेंगे न्यूट्रॉन का खोज। सन 1932 ईस्वी में जेम्स चैडविक ने बेरिलियम तत्व पर अल्फा कण की बमबारी करके न्यूट्रॉन का खोज किया। तो याद रखिएगा जेम्स चैडविक जो थे यह बेरिलियम तत्व लिए और बेरिलियम तत्व पे अल्फा कण मतलब अल्फा कण मतलब हीलियम, हीलियम का बमबारी करके न्यूट्रॉन का खोज किए थे। और ये न्यूट्रॉन जो होता है विद्युत उदासीन कण होता है, मतलब इसके अंदर जो है ना प्लस होता है चार्ज ना माइनस चार्ज होता है, मतलब यह आवेशित नहीं होता है, उदासीन होता है। इसके अंदर जो है करेंट नहीं होता है, उदासीन कण होता है। तो यहाँ लिख लेंगे यह विद्युत उदासीन कण होता है। इसका द्रव्यमान जो होता है प्रोटॉन के द्रव्यमान के लगभग क्या होता है, बराबर होता है। मतलब इसका जो द्रव्यमान मतलब न्यूट्रॉन का द्रव्यमान प्रोटॉन के द्रव्यमान के लगभग में क्या है, बराबर होता है। तो यहाँ जो है बेरिलियम, ध्यान दीजिएगा ये बेरिलियम तत्व है और इस पे अल्फा कण का बमबारी किया गया। तो बेरिलियम का प्रतीक क्या होता है, तो बी ई होता है, उसका परमाणु क्रमांक चार होता है और परमाणु भार क्या होता है, नौ होता है। और हीलियम का टू एच आई फोर होता है। जब इसके ऊपर बमबारी किया जाता है तो कार्बन बनता है और कार्बन बनने के साथ क्या बनता है, न्यूट्रॉन बनता है। अब दोनों पक्ष देखेंगे क्या बराबर है, तो चार दो मिलकर के क्या हुआ, छः हुआ। छः में जब जीरो जोड़ेंगे तो छः हो जाएगा। यहाँ क्या है, नौ चार तेरह हुआ, बारह और एक क्या हो गया, तेरह हो गया। मतलब दोनों पक्ष आपस में क्या आना चाहिए, बराबर आना चाहिए। तो यहाँ दोनों पक्ष आपस में क्या है, बराबर है। जीरो एन वन क्या है, जीरो एन वन जो है न्यूट्रॉन है। तो न्यूट्रॉन समझ में आ गया होगा जब बेरिलियम तत्व पे अल्फा कण का बमबारी करके न्यूट्रॉन का खोज हुआ।
अब विशेष याद करेंगे तो न्यूट्रॉन का प्रतीक क्या होता है? तो न्यूट्रॉन का प्रतीक जो होता है ज़ीरो एन वन होता है, या इसे एन भी लिख सकते हैं। तो न्यूट्रॉन का प्रतीक ज़ीरो एन वन होता है और इसका द्रव्यमान कितना होता है? तो एक दशमलव छः सात चार दस के पावर माइनस सत्ताईस क्या होता है? केजी होता है। तो यह किसके द्रव्यमान के लगभग बराबर होता है? तो यह प्रोटॉन के द्रव्यमान के लगभग में क्या है? बराबर होता है। न्यूट्रॉन का आवेश क्या होता है? तो न्यूट्रॉन का आवेश शून्य होता है, मतलब न्यूट्रॉन के ऊपर आवेश नहीं होता है क्योंकि यह विद्युत उदासीन कण है, इसलिए आवेश क्या होता है? शून्य होता है। तो आज हम लोग पढ़े धन किरणें और कैसे खोज हुआ, प्रोटॉन का खोज कैसे हुआ, न्यूट्रॉन का खोज कैसे हुआ, धन किरणें की विशेषता क्या थी, आज की वीडियो में बताया गया। तो यह वीडियो कैसा लगा?